पाकिस्तान, बांगलादेश और अफगानिस्तान में मिला के लगबग धाई से तीन करोड अलप संख्या करेते हैं। वहाँ बहुत गरीबी हैं, उनके अज रोजगार नहीं हैं। भारत में आतो आना और भारत की नागरिक्ता मिलना उनके लिए तो बहुत बड़े सपने की तरह हैं। और अगर हमने भारत के दरवाजे खोल दिये, इतनी बड़ी संख्या में लोग आने वाले हैं जिसकी हम कलपना भी नहीं कर सकते। इन धाई तीन करोड़ लोगों में से अगर एक डेड़ करोड़ लोग भी आ गए तो कहां बसाया जाएगा उनको क्या करेंगे उनका ये मेरा प्रश्ण था मानिये ग्रहमंत्री जी जिसका जवाब आपने नहीं दिया। आपका ये कहना है कि 2014 से पहले के लोगों को जो आचुके 2014 से पहले उनको बसाया जाएगा। मैं आपसे पूछना चाहता हूं 2014 के बाद आना बंदो गया। 2014 के बाद भी आ रहे हैं हीतक का रहे रोज के तो अभी तक 2000 जो इलीगल माइगरैंटת आते जो गुस पैटी हमारे मेसेज है कि भारत सरकार अब जो है इन तीनों देशों के घुसबैठियों को लीगल करने जा रही है तो यह 2014 आज आप 2014 वालों की बात कर रहे हो कल आप 2019 के पहले वालों की बात करोगे फिर यह डेट एक्सेंड करके 2024 कर दोगे क्योंकि घुसबैठियों तो आई रहे हैं आप आपने रहंगियों के बात की यह तो आपए के टाइम में आया थे यह तो 2014 के बाद आये सारे रहें जकीया तो बना रहे हो यह देश के लिए बहुत खतरना के आहिए इतनी बहए ने वारी संख्या में इसके बाद गुस-पैटी आने वाले हैं जिसके में कल्पना भी कर सकते हैं आज जो 2014 के पहले भी आये थे हमारे देश के अंदर उनके अधिकार नहीं है आप उनको नागरिक्ता देके अब सरकारी नौकरियों दी जाएंगे उनको पाकिस्तान से आए हुए घुसपैठियों को हमारे देश के अंदर सरकारी नौकरियां दोगे आप अर mines को उनके राशनकार बनाएंगे हम लोग आज डिली के अंदर बहत्र लाख लोगों के राशनकार हैं वो वो कम पढ़ते हैं, हम बार बार के अंदर सरकार को लिखते हैं, भई हमारे दिल्ली के अंदर गरीब ज़्यादा है, राशनकार बढ़ाने की इजाज़त दो, उनके राशनकार बढ़ाने की इजाज़त नहीं देते हैं, और पाकिस्तान से लाके उनके राशनकार बनाओ गया आप पाकिस्तान और बंगलादेश के लोगों के, ये तो सही नहीं है, हमारे देश के लोगों के अधिकार मार के, आप उनके लोगों का अधिकार दे रहे हो, सरकारी पैसा हमारा पैसा है, सरकारी पैसा 140 क्रोड लोगों का पैसा है, हमारे टैक्स का पैसा है, पाकिस्तान यू बसाने में खर्च करना चाते हो, यह मंजूर नहीं है इस देश के लोगों को.